Welcome to zero Se Genius Tak। इस टेस्ट में आपसे पूछेंगे gk के सात इंपॉर्टेंट सवाल और उसके जवाब भी बताएंगे। देखते हैं आप इन सात सवालों में कितने सवालों का सही जवाब बता पाते हैं। आप हमें लास्ट में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, कोणार्क का सूर्य मंदिर किस प्रदेश में स्थित है? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे पाँच सेकंड का समय। ज़्यादा समय चाहिए तो आप वीडियो को रोक सकते हैं। तो आंसर सोचने के लिए समय शुरू होते हैं अब। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, उड़ीसा में है। कोणार्क का सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? उड़ीसा में है। और इसका फोटो आपके एक नोट में मिलता है। और उड़ीसा की राजधानी कहाँ है? भुवनेश्वर। क्वेश्चन नंबर टू, कितने रुपए के नोट में मिलता है? क्या आप उसका आंसर बता सकते हैं? तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। क्वेश्चन नंबर टू, पानीपत की तीसरी लड़ाई कब हुई थी? प्रथम 1526 में, द्वितीय आप जानते हैं तो कमेंट कर सकते हैं। राइट आंसर है option number C, sorry option number B, 14 जनवरी 1761 में पानीपत की तीसरी लड़ाई लड़ी गई थी। प्रथम 1526 में, द्वितीय आपको कमेंट करना है। क्वेश्चन नंबर तीन, संघ लोक सेवा आयोग यानी कि UPSC, union public service commission की नियुक्ति कौन करता है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया गैल्वेनाइजेशन कहलाता है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, लोहे पर जिंक की परत चढ़ाना। क्वेश्चन नंबर फाइव, श्री गणेश करना का क्या अर्थ होता है?
राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, किसी भी काम को शुरू करने को श्री गणेश करना बोला जाता है, यानी कि प्रारंभ करना। श्री गणेश करने का सही अर्थ है प्रारंभ करना। क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से कौन ग्रह नहीं है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सूर्य। सूर्य ग्रह नहीं है। क्वेश्चन नंबर, और आप जनरल कंपटीशन की तैयारी करते हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो कर लीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पे वर्क करता है। क्वेश्चन नंबर सात, सन 1913 में किस भारतीय ने नोबेल प्राइज जीता था हिंट्स साहित्य के क्षेत्र में? तो आपके स्कोर क्या हुआ, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। राइट आंसर है option number C, Rabindranath Tagore. Video पसंद आया तो लाइक कीजिए। यदि आपने आज एक भी वीडियो को शेयर नहीं करे हैं तो इस वीडियो को शेयर अवश्य कीजिए, और आपको और भी वीडियो देखना है तो यहाँ ही बटन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।